जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, एक क्वेश्चन आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट बॉक्स में पूछा जा रहा था कि सर mba करें या फिर PGDM, दोनों में से कौन सा कोर्स करना सही रहेगा, किस कोर्स को करने से जल्दी जॉब मिलेगी, अच्छा खासा हमारा सैलरी पैकेज होगा। तो आज मैं आपको पूरी डिटेल में बताने वाला हूं कि mba बेस्ट है या फिर PGDM, दोनों में से कौन से कोर्स को करने से बेनिफिट है, कौन सा कोर्स हमें करना चाहिए। तो आज की वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन के लिए कंप्लीट वीडियो देखना होगा। तो चलिए साथियों, बिना किसी देरी के करते हैं आज की वीडियो को शुरू। साथियों, दोनों ही कोर्स मैनेजमेंट के हैं, mba भी और PGDM भी, लेकिन दोनों ही कोर्सेज में बहुत बड़ा डिफरेंस है। एक एक कोर्स की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं साथियों PGDM की। PGDM की यदि फुल फॉर्म की बात करें तो PGDM की फुल फॉर्म होती है post graduate diploma in management, यानी कि एक पोस्ट ग्रेजुएशन का ये डिप्लोमा कोर्स है जो कि आपका, आ, किस में कराया जाता है भाई, मैनेजमेंट में कराया जाता है। इसमें आपका जैसे आपका एचआर में, फाइनेंस में, मार्केटिंग में, आईबी में, तो इस तरीके से आपका ब्रांचेज में आपका PGDM कराया जाता है। PGDM जो होता है ये आपका कॉलेज से या यूनिवर्सिटी से आप इसको कर सकते हैं। इसके लिए जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी होते हैं वो ऑटोनॉमस बॉडी से होते हैं, यानी कि वो अपना खुद का मार्कशीट देते हैं। उसमें ऐसा नहीं होता कि कॉलेज जो है वो किसी यूनिवर्सिटी से अटैच होगा, ये ऑटोनॉमस बॉडी से होते हैं, यानी कि अपने आप से अपने ये जो सिलेबस है, अपने जो सारी सब चीज़ों को अपने आप से डिसाइड करते हैं। तो AICTE से अप्रूव्ड होते हैं। तो PGDM के लिए आप किसी कॉलेज का या यूनिवर्सिटी का चुनाव करते हैं। वहाँ पर जो आपको पढ़ाया जाता है, लेटेस्ट सिलेबस पढ़ाया जाता है, जो जॉब ऑप्शंस हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी कि PGDM में आपके पास जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। रीज़न क्या है, PGDM में वो आपको लेटेस्ट सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, लेटेस्ट कंटेंट पढ़ाया जाता है, यानी कि जो अभी मार्केट में चल रहा है वो सब सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाती हैं। तो ये है आपका PGDM करने का बेनिफिट। लेकिन याद रखिएगा PGDM क्या है, एक डिप्लोमा कोर्स है, post graduation diploma in management, यानी कि क्या है, डिप्लोमा कोर्स है, इसमें आप पोस्ट ग्रेजुएट नहीं होते हैं, यानी कि इसको करने के बाद भी आप पोस्ट ग्रेजुएट नहीं कहलाएंगे। अब बात करते हैं साथियों mba की। MBA यानी कि मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, ये आपका दो साल का पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री प्रोग्राम है जिसको आप मैनेजमेंट में करते हैं। इसमें भी आप अपना अलग-अलग ब्रांचेस में आप इसको कर सकते हैं, जैसे आप एचआर से, फाइनेंस से, मार्केटिंग से, आईबी से, IT से, और भी बहुत सारी ब्रांचेस हैं जिसमें आप अपना mba कर सकते हैं। जो ब्रांचेस हैं वो mba में ज़्यादा हैं, PGDM में थोड़ा सा कम होती हैं। MBA आप दोनों ही मोड में आप कर सकते हैं, रेगुलर भी आप कर सकते हैं और डिस्टेंस से भी कर सकते हैं। यानी कि MBA में आपके पास ऑप्शन होता है कि आप डिस्टेंस से भी कर सकते हैं और आप रेगुलर भी कर सकते हैं। लेकिन PGDM में ऑप्शन नहीं होता। PGDM में आप ज़्यादातर जो PGDM होता है वो रेगुलर ही होता है। कुछ कॉलेजों ने स्टार्ट किया है वो ऑनलाइन PGDM स्टार्ट किया है, लेकिन मैक्सिमम कॉलेज में क्या है आपका, आ, वो ऑफलाइन ही है, यानी कि आपका रेगुलर ही आपको PGDM करना होगा। अब बात करें साथियों कि MBA बेस्ट है या फिर PGDM। साथियों MBA में क्या है, आपका जो सिलेबस है वो आपका वो पढ़ाया जाता है जो यूनिवर्सिटी डिसाइड करती है। वहां पर उनको अगर कुछ एक्स्ट्रा कराना है तो वो अलग से कराना पड़ेगा। सिलेबस आपका वही पुराना चल रहा है, उसमें आपका जो लेटेस्ट है वो सब सारी चीज़ें नहीं पढ़ाई जाती हैं। तो यदि आपको MBA करना है तो MBA आप अपना रेगुलर MBA करेंगे तो उस अच्छे कॉलेज यूनिवर्सिटी से करिए जहां पर कुछ आपको अच्छी चीज़ें अलग से पढ़ाई जाएँ सिलेबस से अलग।
और साथ के साथ साथियों, यदि आप वर्किंग में हैं तो फिर आप अपना mba क्या करेंगे, अपना डिस्टेंस से करेंगे या ओपन से करेंगे, तो वहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, mba ही करना पड़ेगा, PGDM आप नहीं कर पाएंगे। इसके साथ साथ mba करने का एक बेनिफिट और भी है, यदि आपको हायर डिग्री की तरफ जाना है, यानी कि जैसे आपको पीएचडी करना है, रिसर्च की तरफ आपको जाना है, तो उसके लिए आपको mba करना ही पड़ेगा। PGDM के बाद आप अपना क्या नहीं कर सकते, पीएचडी नहीं कर सकते, क्योंकि ये क्या है, डिप्लोमा कोर्स है और mba क्या है, एक आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री प्रोग्राम है। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि यदि आपको जॉब चाहिए जल्द से तो आप अपना PGDM कर सकते हैं किसी अच्छे कॉलेज या यूनिवर्सिटी से। यदि आपको अपना हायर डिग्री की तरफ जाना है या किसी अच्छे कॉलेज से ही आप कीजिएगा, मैं आपको यही एडवाइस करूंगा, तो आप mba भी कर सकते हैं। यानी कि यदि आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना है तो फिर आपको mba करना पड़ेगा। तो यदि आपका अभी भी कोई डाउट या क्वेश्चन रह गया है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं जितने जल्द से जल्द होगा उसका आंसर या उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए साथियों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इस तरह की इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।